गायत्री महामंत्र एक बार मेरे साथ दोहराओ। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। योग साधना मनुष्य के लिए इतनी आवश्यक, इतनी उपयोगी है कि उसी के आधार पर मनुष्य अपना कल्याण कर सकता है। पिछले दो तीन दिन के प्रवचनों को जरा ध्यान में रखते हुए इस बारे में बड़े अच्छे से सोचने का प्रयत्न करेंगे। जो योग साधना के बारे में आप लोगों को समझाया और बताया गया है, उसका एक बार अवलोकन कर लेंगे। जिस लाभ से, जिस उपाय से जितने बड़े लाभ की प्राप्ति होती हो, उसकी कीमत उतनी ही समझी जाती है। सांसारिक चतुरताओं, शक्ति सत्ताओं के द्वारा जो लाभ प्राप्त किया जाता है, भौतिक और क्षणिक होता है। परंतु जो आप लोगों को बताया गया, मन से मन, बुद्धि से बुद्धि, इच्छा से इच्छा, कामना से कामना और आत्मा से आत्मा की पूर्ति होती है। चेतना में चेतना मिलती है, बैलों में बैल मिलते हैं, स्वजाति का स्वजाति में ही जाकर के मिलता है। ये सिद्धांत है।
विचार से विचार मिलता है तो शक्ति बनता है। योग के द्वारा जो वस्तुएँ प्राप्त की जाती हैं, वो बहुत ऊँची श्रेणी की कहलाती हैं। उनमें अधिक स्थायित्व होता है, जबकि भौतिक में क्षणिक होता है। उनके द्वारा मनुष्य, यानी कि योग के द्वारा मनुष्य उच्च कोटि का, उच्च श्रेणी का सुख प्राप्त करता है। इसलिए योग को सर्वश्रेष्ठ विद्या कहा गया है। सांसारिक योग्यताओं और शक्तियों को आदमी धन कमाने में, स्त्री पुत्र पुत्र पद वैभव को प्राप्त करने में खर्च करता है। सांसारिक विद्या को प्राप्त करता है और अपने स्वभाव का निर्माण करता है। इन चीज़ों की तृप्ति ना हो, प्राप्ति ना हो तो चित्त की तृप्ति नहीं होती। किन चीज़ की? स्त्री, पुत्र, विद्या, कला, वैभव, पद, ये प्राप्त ना हो तो चेतना की तृप्ति नहीं होती। और तृप्ति ना हो तो निवृत्ति नहीं होती, अभाव लगे रहते हैं। क्योंकि वस्तुओं में सुख तभी तक दिखाई पड़ता है जब तक वो प्राप्त होती रहती हैं, तभी तक उनमें सुख दिखाई पड़ता है। मिलने के बाद सुख नहीं मिलता, पर थोड़ा बहुत रस उसमें रहता ही है। मैं भी सोचता हूँ, जब साथ जाने वाला कुछ नहीं है, ये निश्चित है, तो फिर लगाव क्यों?
अर्थात रस तो इनमें भी है, पद में, धन में, वैभव में, स्त्री में, पुत्र में, इनमें भी रस है। वस्तु के प्रति आकर्षण की मात्रा विशेष होती है। जैसे ही वो आकर्षण बढ़ता जाता है, दोबारा से बोल रहा हूं, ठीक से समझ लेना, वस्तु के प्रति, पद के प्रति, पुत्र के प्रति, धन के प्रति जैसे ही लगाव बढ़ता चला जाता है, एक सीमा के बाद वो लगाव बोझ बन जाता है, वो आकर्षण फिर निरर्थक सिद्ध होता है, उपेक्षणीय और तुच्छ प्रतीत होने लगता है। फिर उसकी ओर से मन हट जाता है और नई वस्तु में सुख को पाने की तलाश में भटकने लग जाता है। बात समझ आ रही होगी या नहीं आ रही तो लिखो। मैं आपको यह समझा देना चाहता हूं कि भटकाव कैसे जिंदगी में पैदा होता है। और सच को यह देखो, अगर मैं भटका हुआ हूं तो मेरी पत्नी भी भटकी होगी, मेरा पुत्र भी भटका होगा, मेरा पद भी भटका होगा, मेरा वैभव भी भटका होगा, वो मुझे भटका रहा होगा क्योंकि मैं भटका हुआ हूं। अब इसी जगह पर, जिस जगह पर मैं हूं, सब अपने आप को उसी जगह पर रखो। एक पुत्र है, वो अपने पिता को, अपनी मां को, हां बेटा दोबारा बता रहा हूं, अगर एक पुत्र भटक गया है, मैंने कहा मैं अगर भटक गया हूं तो मैं अपनी पत्नी को, अपनी बेटी को, अपने बेटे को, अपने माता पिता को, सबको भटकाऊंगा। कैसे? मेरा आकर्षण तो पैसे में रहेगा, मेरा आकर्षण तो पद में रहेगा, मेरा आकर्षण तो धन दौलत में रहेगा, मेरा आकर्षण तो वो जो भौतिक संसार के जितने लगाव हैं उनमें रहेगा। मैंने ये कहा है उनमें रस है। देखो, पति पत्नी में रस है या नहीं है, पिता पुत्र में रस है या नहीं है, बाप बेटी में रस है कि नहीं है, ये रस है। मैंने ही अभी आपसे कहा है ये रस एक सीमा तक लेना चाहिए, मना नहीं कर रहा, एक सीमा तक रस लेना चाहिए।
पर बेटा सीमा का उल्लंघन करोगे तो ये रस ही आपके लिए बोझ बन जाएगा, ये रस ही आपके लिए बोझ बन जाएगा। सोचो जो कहा जा रहा है, सोचो इस बात को। अब तो आपको समझ आया होगा कि अपने परिवार में रस है या नहीं है। अगर इनमें रस एक सीमा के बाद बढ़ने लग जाता है तो हमारी प्रवृत्ति उसी में हो जाती है। व्यक्ति के प्रति लगाव मोह और वस्तु के प्रति लगाव तृष्णा। व्यक्ति के प्रति लगाव मोह, सबको लाड करके कह रहा हूं, एक बाप है तो उसके घर में उसकी पत्नी भी है और उसकी बेटी भी है। गलत मत बोलना, गलत मत सोचना। उस पिता की जो दृष्टि है वो अपनी बेटी के प्रति कैसी दृष्टि है और अपनी पत्नी के प्रति कैसी दृष्टि है। भोग विलास मत लगाना बिल्कुल भी, रिश्ता पवित्र होता है। मैं बड़ा लाड करके कह रहा हूं, भोग विलास लगाने की आवश्यकता नहीं है। पत्नी का रिश्ता मां से भी पवित्र होता है। अब मैं फिर दोबारा से कह रहा हूं, वो पिता अपनी बेटी को इतनी पवित्र दृष्टि से देखेगा और उसका हमेशा भला चाहेगा, परंतु बाहर की, अपने दायरे से बाहर की उस बेटी को बेटी की तरह से क्यों नहीं मानेगा? दूसरे की पत्नी को अपनी पत्नी से भी पवित्र दृष्टि से क्यों नहीं देखेगा? मेरे लाडलो, इसी को योग कहते हैं, इसी को योग कहते हैं। किसी की बेटी से अपनी आत्मा का रिश्ता जोड़ना, किसी की बेटी, बेटी ना हटा करके मैं कह दूं, किसी आत्मा से आत्मे को, आत्मा के रिश्ते को जोड़ना उच्च कोटि का योग है, उच्च कोटि का योग है।
दोबारा से कह रहा हूं, आप में से कुछ मुझे पिता भी कहते हैं, कुछ गुरु भी कहते हैं, कुछ भाई जी कहते हैं, सम्मान के रिश्ते हैं, परंतु योग की बात कह रहा हूं। अगर हमारा विकास आत्मिक विकास होगा तो वो तभी होगा जब हम दोनों के बीच में आत्मा का रिश्ता होगा। अब मैं फिर से कह रहा हूं, एक मां बाप अपने बच्चे को कितना लगाव करते हैं, उनका जुड़ाव कितना सारा उसके साथ है, परंतु आत्मा का रिश्ता संसार में हो जाए, आत्मा यानी कि हृदय जागृत हो जाए, तो जरा सोच करके देखो, सोच करके देखो कितना अपनापन पैदा हो जाएगा, कितना अपनापन पैदा हो जाएगा। जरा इस बारे में सोच करके देखना। और वो प्रेम आत्मिक प्रेम होगा, उसमें कोई कलंक नहीं होगा। मैंने आपसे कहा था, उदाहरण भी दिया था, जिस तरह से क्विंटलों दूध में एक बूंद मिट्टी का तेल डल जाए तो पूरे दूध की कीमत एक बूंद से खत्म हो जाती है। लोभ का, मोह का, अहंकार का किसी भी पुण्य कार्य में अगर एक कण भी प्रभाव आ जाए तो कर्म की जो महत्ता है वो खत्म हो जाती है। अब मैं पूछना चाहता हूं, जिंदगी भर की कमाई को, कमाई से मतलब है जिंदगी भर जो आपने दुख भोगे हैं, मैं सब माता पिताओं को कह रहा हूं, जो जिंदगी भर दुख भोग करके अपना जीवन लगा करके आपने अपने परिवार को पाला है, अगर वासना तृष्णा, दोबारा से बोल रहा हूं, व्यक्ति के प्रति लगाव, मोह और मोह का पका हुआ रूप वासना, मोह का पका हुआ रूप वासना, ये आदमी के जब वासना सवार हो जाती है, चेतना पर वासना सवार हो जाती है, तो जैसे सूर्य को घटा ढक लेती है, सूर्य का पता नहीं लगता, इतना घोर अंधकार फैला देती है। ऐसे ही जीव भी वासना के कारण अंधा हो जाता है और वो पाप करता है जिसके बारे में उसकी चेतना सोच करके सिहर उठती है। ईश्वर ने प्राणी मात्र के ऊपर, प्राणी मात्र के ऊपर अंकुश लगा करके रखा हुआ है, किसी को खुला नहीं छोड़ा है। दूसरा, जब लोभ पक जाता है तो वो तृष्णा बन जाता है। लोभ जब पक जाता है तो तृष्णा बन जाता है। अब आप सोच करके देखिए, लोभ, वासना, अहंकार, ये एक ऐसी तपन है, एक ऐसी प्यास है। अच्छा सोचो जरा, बोल रहा हूं जो, जब आदमी को प्यास लगती है तो उसका गला सूख जाता है और उसका मन करता है कि वो पानी पिए। अंदर का दबाव रहता है कि उसे पानी मिले। अब दोबारा से देखिए, वासना के दबाव को जरा सोच करके देखना, उसका कितना दबाव है। ना छोटा देखे ना बड़ा देखे, ना भाई देखे ना बहन देखे, ना पुत्र देखे ना पुत्री देखे, सब में गंदगी को देखता है। चाहे लड़की हो या लड़का हो, पुरुष हो या स्त्री हो, जिनकी जैसी वृत्ति होती है फिर वो उसी कामुक दृष्टि से उसको देखते हैं और यही हमारी बुद्धि पर लेप चढ़ जाता है, उस बुराई का लेप हमारी बुद्धि पर चढ़ जाता है।
जो जीव को भटकाती रहती है, जो जीव अंध, अज्ञानता के कारण, अंधकार के कारण जीव को भटकाती रहती है। अंदर से देखो, मैं पूछता हूं, एक भोगी की जो बुद्धि बुद्धि है, चेतना है, वो भोग पर कितनी चलती है और त्याग पर कितनी चलती है। हृदय से तोल करके देखिए सही क्या है और गलत क्या है। सही और गलत का निर्णय, जिसको मैंने आत्मनिरीक्षण कहा था, आत्मनिरीक्षण अणु जो व्रत दिया गया है उसमें जो चार चरण बताए गए थे, उसमें पहला चरण यही है कि हमें अपनी आत्म समीक्षा करनी चाहिए, आत्मनिरीक्षण करना चाहिए। निकल कर भी आता है, जब करते हैं तो निकल करके भी आता है, ये गलत है तो रोक लो। हमारे अंदर बुराई को रोकने की क्षमता तो है, पर हम रोक नहीं पाते और बुराई हमारे ऊपर हावी रहती है। अज्ञानता में, पाप कर्म में, निकृष्ट जीवन में हम अपने आप को कीचड़ में, नरक में धकेलते चले जाते हैं। मृग मृगिका वाली बात कही गई है, जिसमें चांदनी रात में हिरन रेत को चमकता हुआ देख करके जल पीने के लिए भागता रहता है, परंतु जल भी उससे दूर भागता रहता है। उसके कभी प्यास नहीं बुझती। आज यही अवस्था हमारी भी है कि आज हमारी प्यास नहीं बुझती। क्यों पापाचार फैल रहा है? क्यों छोटी छोटी बच्चियों के साथ बलात्कार हो रहे हैं? क्यों धोखे हो रहे हैं? उसका और कोई कारण नहीं है। क्या कारण है? विवाह बंधन टूट रहे हैं, विवाह बंधन टूट रहे हैं और विवाह के बाद भी पुरुष दूसरी स्त्रियों को ढूंढ रहे हैं और स्त्रियाँ दूसरे पुरुषों को ढूंढ रही हैं, या कहिए बहकाई जा रही हैं, भटक रही हैं।
स्थिरता नहीं है, स्थिरता नहीं है। मैंने अभी कहा है, कुछ देर पहले ही कहा था, भौतिक जितने भी सुख हैं वो क्षणिक होते हैं और क्षणिक होने के कारण अपने अंदर तड़फन को पैदा करते हैं, टीस पैदा करते हैं। जीव उसकी पूर्ति के लिए तड़पता है और इधर उधर भागता है, हाथ मारता है। वही आज हो रहा है। मैं ये सारी बात क्यों बोल रहा हूं? आपको उस रास्ते पर नहीं जाना, आत्मा के रास्ते पर जाना है। जैसे ही आकर्षण बढ़ता है, व्यक्ति के मन में जैसे ही आकर्षण बढ़ता है, मछली की तरह से तड़फने लग जाता है। जैसे जल के बगैर मछली तड़प तड़प करके मर जाती है, वैसे ही उस प्यास को बुझाने के लिए अपनी भी अंतर चेतना तड़प तड़प करके अपने प्राण दे देती है। यहां मैं एक बात कहूंगा, मछली तो दो चार मिनट में बेचारी मर जाती है, पर हम तो सारी जिंदगी तड़प करके उसी में चले जाते। मैं आपसे पूछता हूं, जरा मुझे एक सवाल कर रहा हूं, जरा बताना तो, चोर अपनी मौत मरता है या बेमौत मरता है? शराब पीने वाला अपनी मौत मरता है या बेमौत मरता है? जितनी बातें कहूंगा बस इतना ही कहूंगा, चोर चोरी करते मारा जाता है और शराबी शराब के कारण मारा जाता है, अपनी मौत नहीं मरता। जिसमें जो कमी है, मृग मृचिका मैं इसी को ही कह रहा हूं, उसी की प्यास में वो दौड़ता रहेगा। जरा देखो, एक व्यक्ति लोभी है और आज उसके पास बड़े जरूरी जरूरी काम हैं जिनको वो छोड़ नहीं सकता, और कोई बाहर का आदमी आकर के कहे वहां इतना धन पड़ा हुआ है जो हमको लेना है, वो सारे अपने जरूरी कामों को भूल जाएगा और सबसे पहले प्रधानता उस काम को देगा कि वहाँ धन पड़ा हुआ है, उसको हड़पला। अर्थात मैं क्या कहना चाहता हूँ, ऐसा आदमी मेहनत करने में विश्वास नहीं रखता है, दूसरे के धन को हड़पने में विश्वास रखता है। ऐसे आदमी को धोखेबाज, उठाईगीर, जेब कतरा, चोर, डकैत कहेंगे एक नहीं कहेंगे। ये बुराइयाँ क्यों बढ़ती हैं? इन्हीं कारणों से बुराइयाँ बढ़ती हैं। अपने आपे का निर्धारण कर लीजिए, अपने आपे का निर्धारण कर लीजिए, यही आत्मनिरीक्षण है। आप कहाँ पर टिकते हैं? मैंने अभी कहा है, पूछो नशा करने वाले से नशा में कितना सुख है। सुख की एक बात कहूँ जिसको आप शायद ध्यान भी नहीं जाता होगा, छोटे से बच्चे को अभी बोलना नहीं जानता, खेलने के लिए मोबाइल दे दीजिए। छोटे से बच्चे को खेलने के लिए मोबाइल दे दीजिए, वो रोना भूल जाएगा, माँ बा-, माँ को भूल जाएगा। सोचो, उसमें रस है, उसमें रस है, उसको जीव को वो रस आने लग जाएगा। जो कुछ नहीं जानता उसको वो रस आने लग जाएगा। जिस तरह से नशा व्यक्ति को और व्यक्ति की वृत्तियों को कमजोर कर देता है, इसी तरह से लोभ, मोह, तृष्णा, वासना, अहंकार, वो सब हमारी चेतना को कमजोर करते हैं। किसी की समझ नहीं आता है, लोभी को लोभ समझ आता है, लोभ की अपनी एक भाषा है। मैं कह रहा हूँ, आप, मैं हिंदी बोल रहा हूँ, आप हिंदी समझते हैं, परंतु सब ऊपर से उतरता रहता है। लोभी को लोभ की बात गड़ जाती है, जैसे कांटा धस जाता है, उसे फिर इधर उधर का कुछ नहीं दिखता, उसको फिर दिखता है धन दौलत, धन दौलत, धन दौलत किसी तरह से मिले, और उसको छोड़ना नहीं चाहता। इसको कहते हैं आकर्षण। फंस गया उस दायरे में, उस दायरे में फंस गया।
जैसे ही आकर्षण पड़ा कि वस्तु का भार निरर्थक और उपेक्षणीय तुच्छ प्रतीत होने लग जाता है, उस समय उसकी तरफ से मन हट जाता है, परंतु वृत्ति नहीं रुकती है, वो नई खोज करने लग जाता है। इतना मिल जाए तो छोड़ दूं, इतना मिल जाए तो छोड़ दूं, इतना मिल जाए तो सुखी हो जाऊं, परंतु सब कुछ पाकर के भी बर्बाद होता रहता है। ये क्रम चलता ही रहता है जिंदगी में, और इस क्रम के चलते चलते ही, इस क्रम के चलते चलते ही कुछ ना कुछ उसे प्राप्ति भी होती रहती है, और उस प्राप्ति के कारण उसको आकर्षण पड़ा रहता है, और उसी आकर्षण में वो भटकता रहता है। कैसा भटकता रहता है? मैंने बहुत पहले एक बात समझाई थी। गांव में मैंने देखा था, जो कुछ पैसे वाले होते थे वो एक इंजन लगा लेते थे, डीजल इंजन। गांव में उससे चक्की, गंडासा, पानी, थ्रेसर सब चलाते थे। उसमें एक पुली से एक वो चलती थी पूरी रोड, उस पर कई तरह की वो पुलियां लगी होती थी। कोई चक्की चलाती थी तो कोई गंडासा चलाता था, कोई कुछ चलाता था। उस एक धुरी के द्वारा कई वस्तुओं को चलाया जाता था। पर अगर उसके चलते हुए पट्टे में किसी का कपड़े का पल्ला भी फंस जाए ना, तो वो उसको खींच लेता था, और वो पट्टे में आकर के कभी सिर जाकर के उधर लगता है, कभी इधर लगता है, कभी उधर लगता है, वो उसको फोड़ करके उसका चूरा कर देता है। भंवर में कोई व्यक्ति गिरा हुई कोई चीज भंवर में एक बार आ जाए, पानी के घुमाव जहां पर होता है उसको भंवर कहते हैं। जानते हैं, नाव भी जहाज भी उनमें से बच नहीं पाते हैं। समुद्र में उनको ब्लैक होल बोलते हैं, आकाश में भी ब्लैक होल होते हैं। जो वहां से हवाई जहाज भी गुजर गया तो उसका भी पता नहीं मिलेगा कहां गया। ये ब्लैक होल होते हैं। ऐसे ही ब्लैक होल आदमी की जिंदगी में भी होते हैं।
जब मैंने कहा उसमें तेजी से, आपने कभी एक बहुत बड़े झूले में झूले हैं जो बहुत ऊंचा हो, जब आदमी ऊपर को जाता है, ऊपर को जाता है तेजी के साथ, तो उसका खून नीचे की तरफ जोर मारता है और उसका दिल बैठने लग जाता है। और जब वो ऊपर से नीचे की तरफ आता है तो खून ऊपर चढ़ जाता है और आदमी को ऐसा हल्कापन लगने लग जाता है कि मैं हल्का हो गया। और कई तो डर जाते हैं, उन्हें ये लगता है मैं गिर जाऊंगा, इतना हल्का हो जाता है। जरा देखना, मैंने झूले की बात आपसे की है, जिंदगी भी तो उस झूले के ही समान है जिसमें हमारी जिंदगी हिचकोले ले रही है, वो झूले के समान ही तो है। इसी दायरे में फंस करके हम अपनी जिंदगी को चलाते रहते हैं। जिस तरह से पक्षी अपने लिए नई नई शिकार ढूंढता रहता है, वैसे ही मन भी अपने लिए नई नई शिकार ढूंढता रहता है। उसकी स्थिति भी उस हिंसक पक्षी की तरह ही होती है। तृष्णा बढ़ती जाती है, वासना बढ़ती जाती है, नशा बढ़ता जाता है, अहंकार बढ़ता जाता है। उसके फलस्वरूप कितनी ही मात्रा में कितनी ही उत्तम वस्तुओं की प्राप्ति हो जाए, मनुष्य को संतोष नहीं होता। मनुष्य को संतोष नहीं होता और हो भी नहीं सकता। अगर संतोष नहीं होगा तो शांति मिलेगी ही नहीं, शांति नहीं मिलेगी। शांति किससे मिलेगी? पुत्री का प्यार, बेटी का बेटे का प्यार, पुत्र वधू का प्यार, सास का प्यार, ससुर का सिर पर हाथ, ये सब मिले तो कैसा लगेगा? अंदर से देखो, एक व्यक्ति के इतने रक्षक हैं, जितने संबंध हैं उतने ही रक्षक हैं।
परंतु जब सब अपने अपने में लगे रहते हैं तो वो रक्षक नहीं भक्षक बन जाते हैं और उसको शांति नहीं मिलती, उसको शांति नहीं मिलती। अब कोई उपाय की, देखिए प्रैक्टिकल बोल रहा हूं, बिल्कुल मैं अपनी तरफ से प्रैक्टिकल बोल रहा हूं, जो आज सबके साथ चल रहा है। बताओ हो रहा है कि नहीं हो रहा? आदमी इसमें उलझ गया है, ये आदमी की जान ले लेगा, जिंदा नहीं छोड़ेगा, प्राण को पी जाएगा, प्राण को पी जाएगा, आदमी का प्राण को नहीं छोड़ेगा। सांसारिक योग्यताओं की बात कर रहा हूं, सांसारिक योग्यताओं की बात। आप में जान है, आप कुछ कर सकते हैं, आप तोड़ फोड़ कर सकते हैं, आप कुछ भी बिगाड़ सकते हैं, परंतु समझ नहीं आ रहा कौन किसका क्या बिगाड़ रहा है। जो बिगाड़ रहा है अपना बिगाड़ रहा है, कोई किसी का कुछ नहीं बिगाड़ रहा। जो कर रहा है वो अपने लिए कर रहा है। निर्माण वाली बात की बात करिए, निर्माण वाली बात की बात करिए। सच्ची शांति तभी मिलती है जहां निर्माण है, अगर विनाश है तो शांति नहीं मिलेगी। जब वस्तु मिल जाए तो उसके बिछुड़ने का बेचैनी, कोई चीज मिल गई उसके बिछड़ने की बेचैनी आत्मा में पैदा हो जाती है। लड़की की शादी हुई, उसका हृदयेश्वर पति उसे मिल गया, हृदयेश्वर पति कह रहा हूं, उसको मिल गया, पर एक खतरा पैदा हो जाता है कि ये बिछुड़ गया तो मेरा क्या होगा।
बताओ फिर चैन कैसे पड़े? सोचो चैन कैसे पड़े, शांति कैसे मिले? अपने बिछड़े हुए साथी की प्राप्ति ना हो जाए, वो माता जिसका बालक खो गया हो, उस चैन से बैठ जाएगी क्या? वो माँ जिसका बच्चा खो गया है, उसको नींद आ जाएगी, उसको भूख लग जाएगी, वो शांति से सो जाएगी। अपने बालक को पाकर छाती से जब तक ना लगा ले, वियोगनी माता विरहिणी के रूप में, वियोगनी माता और विरहिणी पत्नी के रूप में प्रियजन की प्राप्ति ना हो जाए, तब तक शांति नहीं मिलती। अन्य वस्तुएँ देकर के उसके विछोह के दूर करने के प्रयत्न को जब तक ना किया जाए सफलता नहीं मिलती। वे किसी अन्य वस्तु को लेकर संतुष्ट हो भी नहीं सकेंगी। एक मां का बच्चा बिछड़ गया, उसे दूसरा बच्चा ला करके दे दो, वो कहेगी ना ये नहीं चाहिए। एक पत्नी का पति या पत्नी बिछड़ गए, वो नहीं कहेंगे, अगर वो सुहृदय हैं तो नहीं कहेंगे मुझे तो वही चाहिए। यही बात आत्मा की भी है। परमात्मा के वियोग से, बिछोह से वो वियोग में है, अतृप्त है, बेचैन है, विरहिणी है। तोल लीजिए, तोल लीजिए मेरी बात को जिसको कह रहा हूँ। हमारा मन उसके सामने तरह तरह के प्रलोभन के खेल खेलता है, प्रलोभन के खेल खेलता है, और खेल खेलने खिलौने से अपनी आत्मा को बहलाना चाहता है, बहलाना चाहता है। क्या कह रहा हूँ, गुड्डे गुड़िया का खेल खेल रहे हैं, बालू रेत के घर बना रहे हैं।
इसके फलस्वरूप सुख शांति के लिए कितनी ही श्री समृद्धि कीर्ति शक्ति एकत्रित कर ली जाए, पर आत्मा का असंतोष दूर नहीं होगा। आत्मा का असंतोष दूर नहीं होगा, बेचैनी नहीं मिटेगी। अशांत आत्मा को लोक और परलोक में कहीं भी सुख नहीं मिलेगा। आपके हाथ में है, आत्मा आपकी है, समय भी आपके पास है, अभी आपके पास जीवन है। अपनी अंतरात्मा को तृप्त कर लो, उद्धार हो जाएगा। अपनी ही अंतर चेतना को तृप्त कर लो, उद्धार हो जाएगा। और दावे से कह रहा हूं, रास्ता भी निकल करके आएगा। काम शुरू हो चुका है, रास्ता भी निकल करके आएगा। आसान नहीं है, परंतु मंजिल असंभव भी नहीं है। है तो जरूर मिलेगी, बस अंतर इतना है कौन कितना चला है, किसकी मंजिल कितनी दूर है और कितनी किसने पार कर ली है। मंजिल जरूर मिलेगी। काले बादल हटेंगे, सूरज जरूर निकलेगा। मैं फिर से कह रहा हूं, अगर रात के समय में भगवान ने सोने के लिए बनाया है, रात आई है तो दिन भी जरूर आएगा। यहां स्थिरता किसी चीज में भी नहीं है। परिवर्तन का दौर है, युग परिवर्तन होगा ही होगा। आज की बात को यहीं पर संपन्न कर रहा हूं। जो समझाया है उस पर चिंतन करना। ओम शांति ही शांति ही शांति।